दोस्तों, क्या आप लोगों ने कभी सोचा है crypto मार्केट से फ्री में भी पैसे कमाए जा सकते हैं? एंड मैं यहाँ पर ट्रेडिंग की बात नहीं कर रहा हूँ, आप लोगों को मैं एक ऐसा तरीका बताने जा रहा हूँ जिससे आप लोग बिल्कुल फ्री में अपने मोबाइल फोन से crypto मार्केट से पैसे कमा सकते हो। एंड इसमें आप लोगों को कुछ भी इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले तो आप लोग साइड में प्रूफ चेक कर सकते हो, कुछ हमारे सब्सक्राइबर्स के आप लोगों के साथ मैंने प्रूफ शेयर किए हैं जहां से हमारे यूजर्स ने hundred dollar, two hundred dollar, five hundred dollar, even thousand dollars तक रुपए कमाए हैं। एंड आप लोग इसको कन्वर्ट कर सकते हो इंडियन रुपीज में। सो आप लोग खुद देख सकते हो कितना ज्यादा पोटेंशियल है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को जो अर्निंग अपॉर्चुनिटी के बारे में बताने जा रहा हूं, इसको कहते हैं crypto airdrop. सिंपल भाषा में इसको आप लोग कैंपेन समझ सकते हो, या फिर उससे भी सिंपल भाषा में बोला जाए तो इसको आप लोग ऑफर्स भी बोल सकते हो। आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर airdrop से रिलेटेड ए टू जेड एक एक चीज बताने वाला हूं, जिसमें आप लोगों को मैं बताऊंगा airdrop kya hota hai, इससे आपकी अर्निंग कैसे होगी, कंपनीज को क्या प्रॉफिट होता है airdrop करके यूजर्स को इतना ज्यादा रिवॉर्ड देके, एंड इसके अंदर स्कैम से आप लोग कैसे बच सकते हो। बाकी और भी जो प्रोसेस इसके अंदर आते हैं उन सभी चीजों को लेकर हम बात करेंगे। तो मेक श्योर आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर से कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। चलो फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। सो गाइज, यहाँ पर मैंने क्वेश्चंस लिख के रखे हैं आप लोगों के लिए। मैंने आपको बोला भी था अगर आपका कुछ क्वेश्चन है वो भी आप लोग पूछ सकते हो, मैं जरूर से कवर करने की कोशिश करूंगा। सो, इसके अंदर क्या है, आपको सबसे पहले मैं airdrop के बारे में बताने की कोशिश करता हूं कि airdrops आखिर होते क्या हैं। देखो दोस्तों, airdrop को आप लोग इस तरीके से समझ सकते हो जैसे पेटीएम का, फोन पे का, गूगल पे का ऑफर आता है, उसमें आप लोगों को कुछ ट्रांजैक्शन करनी होती है, लाइक आपको मर्चेंट पे, क्यूआर कोड पे आप लोगों को पेमेंट करना होता है पांच बार या दो बार इस तरीके से। एंड आप लोग जब उस ऑफर को अप्लाई कर लेते हो, वो जो प्रोसेस होता है ट्रांजैक्शन करने का वो आप कर लेते हो, तो आप लोगों को यहाँ पर मिलता है कुछ रिवॉर्ड, स्क्रैच कार्ड मिलता है जिसके अंदर आपको पाँच दस रुपए, पचास रुपए, सौ रुपए जो भी है रिवॉर्ड आपको मिल जाता है। उसी तरीके से आप लोग crypto के दुनिया में, crypto वर्ल्ड में airdrop को समझ सकते हो, ठीक है। यहाँ पर कंपनीज क्या करती है, अपने यूजर्स के लिए airdrop देती है, ऑफर देती है, इसको आप लोग कैंपेन भी समझ सकते हो। एंड जो यूजर्स होते हैं वो लोग ज्वाइन करते हैं उनके सोशल मीडिया को, ट्विटर पे, इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पर, इसी तरीके से जितने भी सोशल मीडिया वहाँ पर उनको एक तो फॉलोअर्स मिल जाता है, उनकी हाइप क्रिएट हो जाती है, इनिशियल जो यूजर्स उन्हें चाहिए होता है वो मिल जाता है। सो कंपनी को भी यहाँ पर प्रॉफिट होता है। एंड क्योंकि यूजर्स यहाँ पर कम होते हैं इनिशियल टाइम पे, सो कंपनी भी यूजर्स को अच्छा खासा रिवॉर्ड देती है airdrop के थ्रू। एंड उनको वहाँ पर कुछ ना कुछ टोकन्स मिलते हैं, crypto टोकन्स, जिसको आप लोग सेल कर सकते हो, सेल करके आप लोग विड्रॉ कर सकते हो जब भी उसकी लिस्टिंग होगी, ठीक है। सो आपको मुझे पता है पूरी चीज़ें क्लियर नहीं होगी, ये लिस्टिंग क्या होती है एंड ये बाई सेल वगैरह कैसे करते हैं, सब कुछ आगे बताऊंगा। सो गाइस, crypto airdrop का मतलब I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसका मतलब ये होता है कंपनीज आप लोगों को कुछ ना कुछ टोकन्स देती है, ऐसा समझ लो रिवॉर्ड आपको देती है, एंड उन टोकन्स को आप लोग सेल कर सकते हो मार्केट के अंदर। जब भी वो कॉइन लिस्ट होता है किसी एक्सचेंज पे, वहां पर जाके आप लोग सेल कर सकते हो। एंड सेल करोगे तो वो आप लोगों का जो टोकन है वो यूएसडीटी में कन्वर्ट हो जाएगा एंड उस यूएसडीटी को आप लोग अपने बैंक में भी विड्रॉ कर सकते हो पी टू पी पे सेल करके, ठीक है। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन आता है, कंपनीज airdrop करती क्यों है, मतलब उनका क्या प्रॉफिट है अगर वो यूजर्स को, एक यूजर को हंड्रेड डॉलर्स भी देती है। सो ऐसे हजारों लोग होते हैं जो कि पार्टिसिपेट करते हैं एंड उनको यहाँ पर एलोकेशन मिलता है, उनको यहाँ पर airdrop मिलता है। तो कंपनीज का तो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट लग रहा है इस चीज़ में एंड काफ़ी तो airdrop ऐसे भी होते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट मिलता है यूजर्स को, लाइक वन थाउजेंड डॉलर्स, इससे भी ज़्यादा का प्रॉफिट हो जाता है। तो गाइज आपके दिमाग में ये ज़रूर आया होगा कि मतलब कंपनीज का इसमें क्या प्रॉफिट हुआ। देखो जितना यूजर का प्रॉफिट हो रहा है उससे कहीं ज़्यादा कंपनीज का प्रॉफिट हो रहा है, जो crypto के प्रोजेक्ट्स है उनका प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों को देके समझाने की कोशिश करता हूँ। रिसेंटली हमने माविया का airdrop शेयर किया था। माविया के airdrop से 12.5 माविया टोकन्स हर एक यूजर को मिला था। हमारे यूजर्स ने बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट भी कमाया। तो गाइस माविया के airdrop में हर एक यूजर को हर एक अकाउंट से 90 डॉलर्स तक का प्रॉफिट हुआ था। एंड उसके बाद माविया की जो वैल्यू है, आप लोग समझ लो हाइप है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गई। लोगों ने आपस में बात करना शुरू कर दिया, ट्विटर पे, टेलीग्राम पर, हर जगह लोगों ने अपने प्रॉफिट्स एंड जो airdrop के स्क्रीनशॉट थे वो शेयर करना शुरू कर दिया। उसके बाद लोगों ने माविया के बारे में रिसर्च किया, लोगों ने माविया में इन्वेस्ट करना भी शुरू कर दिया, क्योंकि airdrop तो एक बार ही मिलता है। उसके बाद जब airdrop एंड हो जाता है तो लोगों को अपना प्रॉफिट बुक करने के लिए, प्रॉफिट बनाने के लिए लोगों को मार्केट से बाई करना पड़ता है एक्सचेंजेस से। उसकी वजह से क्या होता है, हाइप बढ़ती है, हाइप बढ़ता है तो प्राइस में भी हमें अच्छा ग्रोथ देखने को मिलता है। एंड माविया का आप लोगों को मैंने टेलीग्राम पर अपडेट भी दिया था, टेन डॉलर से भी ज़्यादा माविया का प्राइस गया था। एंड उसके बाद लोगों ने अपना प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि लोगों के पास airdrop था बहुत सारा एंड उन लोगों ने सेल किया। तो माविया अभी थोड़ा नीचे ट्रेड कर रहा है। बाकी देखो आप लोगों का मेरा ये समझाने का मतलब था कि जितना यूजर्स को प्रॉफिट होता है किसी airdrop से, उससे कहीं ज़्यादा कंपनीज को प्रॉफिट होता है। उनको इनिशियल यूजर मिल जाता है, उनको हाइप मिल जाती है, मार्केटिंग मिल जाता है। जितनी अच्छी हाइप होगी, जितना यूजर होगा, जितना यूजर बेस स्ट्रांग होगा, कम्युनिटी उनकी बिल्ड हो जाती है, उतना ही ज़्यादा वो प्रोजेक्ट अच्छा कर सकता है अगर वो एक अच्छा प्रोजेक्ट है, उसका जो फंडामेंटल है वो स्ट्रांग है। तो अभी तक आप लोगों को इतना समझ में आ गया होगा airdrop होता क्या है। अब आप लोगों को airdrop कोई भी करना है उसके लिए आप लोगों को कुछ चीज़ें चाहिए होती है, जिसमें से पहली चीज़ होती है वॉलेट। इसके लिए आप लोग ट्रस्ट वॉलेट का यूज़ कर सकते हो या फिर आप चाहो तो मेटामास्क का यूज़ कर सकते हो। अगर आपको इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए कैसे आप लोग ट्रस्ट वॉलेट में या फिर मेटामास्क में अपना वॉलेट क्रिएट कर सकते हो, ज़रूर से कमेंट कर देना मेटामास्क, ट्रस्ट वॉलेट आप लोगों के लिए मैं वीडियो लाने की जरूर से कोशिश करूंगा। दोस्तों जैसे आप लोग पेटीएम यूज करते हो, पेटीएम का वॉलेट भी होता है, उसके अंदर आप लोग अपने पैसे रखते हो, जो भी आपको कैशबैक रिसीव होता है या कहीं से आप लोग पेमेंट लेते हो, दोस्त से पैसे मंगवाते हो, या जो भी आपका पैसा होता है वो आपके पेटीएम वॉलेट में जाता है, या फिर पेटीएम को भी आप लोग एज अ वॉलेट ही समझ सकते हो। उसी तरीके से crypto में भी वॉलेट होता है जहां पर आप लोग अपने crypto फंड्स को रख सकते हो। लाइक आपके पास btc है, इथीरियम है, सोलाना है, या जो भी आप लोगों के पास airdrop में मिला है या फिर आप लोगों ने मार्केट से बाई किया, वो आप लोग होल्ड कर सकते हो, ठीक है। दोस्तों ये जो crypto वॉलेट होते हैं इसके अंदर आप लोगों को आपका यूनिक एड्रेस भी मिलता है, रिसीविंग एड्रेस, जहां पर आप लोग crypto रिसीव कर सकते हो। सो आप लोगों को क्या करना होता है, जो भी आपका बीएससी का नेटवर्क होता है या फिर इथीरियम मेन नेट का आप लोगों का यहाँ पर एड्रेस होता है, वो आप लोगों को यहाँ पर कॉपी करना होता है। एंड जो भी airdrop की वेबसाइट होती है या जो भी अपडेट होता है, टेलीग्राम पर भी काफ़ी बार दिया जाता है, सो वहां पर जाके आप लोगों को अपना एड्रेस जो है वो सबमिट करना होता है। एंड वही एड्रेस जो होता है उस पर वो लोग आप लोगों को रिवॉर्ड भेज देते हैं, जो भी आपका टोकन होता है वो आपको मिल जाता है। एंड उसको बाद में आप लोग एक्सचेंज पे जाके ट्रांसफर कर सकते हो, फिर सेल करके आप लोग यूएसडीटी में ले सकते हो। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, आप लोग कैसे crypto को बाई एंड सेल कर सकते हो। इसके ऊपर तो एक पूरी डेडिकेटेड वीडियो बन सकती है, बट मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पर बताने की कोशिश करूंगा क्योंकि airdrop है, airdrop में तो आपको ज़्यादा इसकी ज़रूरत नहीं है, बट फिर भी अगर आपको मान लो कुछ फीस के लिए मैटिक बाई करना है या फिर कुछ फीस के लिए थोड़ा सा आपको इथीरियम बाई करना है या फिर टीआरएक्स बाई करना है, तो वो चीज़ आपको आनी चाहिए ना, बाई करना आना चाहिए। देखो बाई करने के लिए आप लोग बाइनेंस का यूज़ कर सकते हो, OKX का यूज़ कर सकते हो, MEXC है वो यूज़ कर सकते हो, BYBIT है वो यूज़ कर सकते हो। फिलहाल ये जो एक्सचेंजेस है इनका URL ban है जैसे कि आपको पता है। सो अभी BYBIT चल रहा है, BYBIT का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग जाके वहां से अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। BYBIT पे आप लोग बाई भी कर सकते हो एंड सेल भी कर सकते हो, ठीक है। सो आपको क्या करना होता है, जो भी आप लोग बाइंग करना चाहते हो उसके लिए सबसे पहले आपको फंड चाहिए होता है। तो आप लोगों का जो BYBIT अकाउंट होगा या जो भी एक्सचेंज होगा उसके अंदर आप लोगों को सबसे पहले तो यूएसडीटी ऐड करना पड़ेगा। यूएसडीटी आपको P2P से बाई करना पड़ेगा। अब ये P2P क्या है इसके ऊपर मैं आपको डेडिकेटेड वीडियो देने की कोशिश करूंगा। फिलहाल आप लोग इतना समझ लो, BYBIT या फिर जो भी आपका एक्सचेंज अकाउंट होगा उसमें आप लोगों को यूएसडीटी चाहिए एंड यूएसडीटी से जाके आप लोग स्पॉट ट्रेडिंग के थ्रू यहाँ पर आप लोग कोई सा भी टोकन बाई कर सकते हो, चाहे वो इथीरियम हो, चाहे bitcoin हो, चाहे टीआरएक्स हो या फिर मैटिक हो, ठीक है। सो ये बहुत ही छोटी सी फीस होती है, बाकी आपको स्पॉट ट्रेडिंग वगैरह नहीं आती, टेंशन नहीं लेना है। मैं जो भी प्रोजेक्ट देता हूँ, जितने भी airdrop देता हूँ, उनमें आप लोगों को मेनली ज़्यादातर में आपको कोई भी फीस नहीं लगती है। जिनमें लगती है छोटी मोटी फीस तो वो मैं खुद प्रोवाइड कर देता हूँ अपने सब्सक्राइबर्स को। सो आप मुझे टेलीग्राम पर डीएम कर सकते हो अगर आपको कोई भी छोटी मोटी फीस के लिए, गैस फीस के लिए टोकन चाहिए, मैं आप लोगों को यहाँ पर दे दूंगा, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफरेंट ब्लॉकचेन से रिलेटेड। सो आपको जैसे कि पता होगा btc की अलग ब्लॉकचेन है, इथीरियम की अलग ब्लॉकचेन है, सोलाना की अलग है, इसी तरीके से आर्बिट्रम है, ऑप्टिमिज्म है। आपको अगर इनके बारे में नहीं पता ब्लॉकचेन के बारे में तो आपको इथीरियम और bitcoin के बारे में तो पक्का पता होगा। सो इनकी अलग अलग ब्लॉकचेन है। सो यहाँ पर मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ ब्लॉकचेन के बारे में थोड़ी सी नॉलेज होना जरूरी है, क्योंकि देखो काफी बार क्या होता है ना, कभी कभी आप लोगों को अपने जो टोकन्स है वो दूसरे नेटवर्क पे ट्रांसफर करने पड़ते हैं, किसी वॉलेट में, किसी वेबसाइट में, इस टाइप के भी होते हैं। लेकिन ऐसा बहुत कम airdrop आता है जिसमें इतनी टेंशन हो, फिर भी आपको पता होना चाहिए। दोस्तों इसके लिए बहुत ही ईजी सा एग्जाम्पल मैं आप लोगों को दे देता हूँ। मान लो आपका बाइनेंस अकाउंट है, बाइनेंस पे आप लोगों के पास कुछ टीआरएक्स है, ठीक है, ट्रोन पड़े हुए हैं, एंड आपका ये जो टीआरएक्स है ये आप लोगों को सेंड करना है अपने मेटामास्क वॉलेट में। सो आप लोग क्या करोगे, जो न्यू यूजर होते हैं ना वो क्या करते हैं, टीआरएक्स पे क्लिक करते हैं विड्रॉ पे क्लिक करते हैं एंड उसके बाद वहाँ पर वो लोग अपनी चेन को नहीं देखते। वहाँ पर क्या होता है, टी आर सी ट्वेंटी होता है, उसी तरीके से ई आर सी ट्वेंटी होता है, और भी कुछ यहाँ पर चेन होते हैं। चेन क्या है, ब्लॉक चेन होता है, जहाँ पर ये जो ट्रांजैक्शन है वो की जाएंगी, ठीक है। देखो टी आर सी ट्वेंटी होता है यहाँ पर ट्रोन का ब्लॉकचेन, एंड उसके बाद यहाँ पर ई आर सी ट्वेंटी वो होता है इथीरियम का ब्लॉकचेन, ठीक है। सो टी आर सी ट्वेंटी में क्या है, बहुत ही कम फीस लगती है, सिर्फ एक टी आर एक्स जिसकी अराउंड वैल्यू तीन चार रुपये है, ठीक है। एंड अगर आप लोग ई आर सी ट्वेंटी कर दे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा हाई आप लोगों को यहाँ पर फीस देनी पड़ेगी, गैस फीस देनी पड़ेगी। सो, यहाँ पर आप लोगों को इस चीज़ का ध्यान देना है। अगर आप लोग यहाँ पर कुछ ट्रांसफ़र कर रहे हो crypto तो आप लोगों को चेन का बहुत ज़रूरी है ध्यान देना है। सो, यहाँ पर आपको विड्रॉ करते टाइम भी चेन का ध्यान देना है बाइनेंस से। एंड जब आप लोग डिपॉजिट एड्रेस निकालोगे मेटामास्क में जाके, सो आपको डिपॉजिट पे क्लिक करके वहाँ पर आप लोगों को टी आर सी ट्वेंटी जो एड्रेस होगा उसी को कॉपी करना है। अगर आप लोगों ने वहाँ से ई आर सी ट्वेंटी का एड्रेस कॉपी कर लिया एंड यहाँ आके आप लोगों ने यहाँ पर टी आर सी ट्वेंटी का चेन सेलेक्ट करके और एड्रेस पेस्ट करके विड्रॉ किया तो यहाँ पर आपका crypto आपको रिसीव नहीं होगा एंड वो crypto आप लोगों को दोबारा कभी नहीं मिलेगा। सो इस चीज़ का ध्यान रखना है, जहाँ पर आप लोग विड्रॉ कर रहे हो वहाँ भी सेम नेटवर्क होना चाहिए, सेम चेन होनी चाहिए। एंड जहाँ से आप लोग डिपॉजिट एड्रेस निकाल रहे हो, जहाँ पर आपको ये crypto चाहिए ट्रांसफर करना है, वहाँ पर भी सेम चेन होनी चाहिए, सेम ब्लॉक चेन होनी चाहिए। और बाकी जो आपका एड्रेस होता है वो सही से पेस्ट करना। बस ये छोटी सी प्रॉब्लम आती है जो न्यू यूजर्स होते हैं, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों को बता दूं। दोस्तों अभी बस दो लास्ट पॉइंट रह गए हैं, इसमें से एक पॉइंट है scam in crypto airdrop. So airdrop community में स्कैम्स भी होते हैं। देखो जहां पर पैसा होता है वहां पर स्कैम भी होना है, लेकिन यहाँ पर आप लोग बहुत ही ईजिली बच सकते हो। आपको क्या करना है, सिर्फ वेरीफाइड पर्सन्स को, वेरीफाइड लोगों को ही आप लोगों को फॉलो करना है, ठीक है। लाइक अगर आप लोग मुझे फॉलो करते हो तो सिर्फ मेरी सुनो, ऐसा नहीं है किसी दोस्त ने या फिर किसी ने ट्विटर पे आपको बता दिया टैग करके कि आप लोग ये airdrop है, इसका लिंक ये रहा, इस पर क्लिक करो और जाके अपना वॉलेट एड्रेस कनेक्ट कर दो, आपको इतना रिवॉर्ड मिल जाएगा, इतना btc मिल जाएगा, इतना मैटिक मिल जाएगा। सो ये सब नहीं करना है। अगर आप लोगों को कोई भी लिंक देता है, चाहे ट्विटर हो टेलीग्राम पर हो, वो अगर आप लोग ऐसा समझ लो सस्पिशियस है, आप लोगों को पता नहीं है ये वेबसाइट जो है कौन सी खुलेगी, सो वहाँ पर जाके आप लोगों को लिंक को पहली बार तो खोलना नहीं है, और अगर खोल भी लेते हो तो आपको कभी भी वॉलेट कनेक्ट नहीं करना है। जो भी ऑफिशियल airdrop होते हैं आप लोगों को मैं अपने चैनल के थ्रू बताता ही हूँ, सो वहाँ पर जाके आप लोग जाके ज्वाइन कर सकते हो, वॉलेट भी कनेक्ट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन कभी भी airdrop करो लेकिन आप लोग अपना मेन वॉलेट यूज़ मत करना। मान लो आपका एक मेन वॉलेट है, उसमें काफ़ी ज़्यादा फंड है आपके पास crypto का, बहुत ज़्यादा होल्डिंग है आपकी, सो उसको कभी यूज़ मत करो, एक दूसरा अकाउंट क्रिएट कर लो। एक दूसरा अकाउंट आप लोग क्रिएट कर सकते हो, बहुत ही ईजिली हो जाता है, सो आप लोग उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बाकी कोई खास इशू नहीं है यहाँ पर। आप लोग हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लो, जितने भी airdrop होते हैं सारी के सारे लिंक आप लोगों को मैं वहीं पर शेयर करता हूँ, सो उस लिंक के थ्रू आप लोग जा सकते हो, वॉलेट भी कनेक्ट कर सकते हो, पूरी तरीके से वेरीफाइड लिंक होती है। दोस्तों उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, मुझे airdrops के बारे में पता कैसे चलेगा, मतलब airdrops कौन से आ रहे हैं, कौन से जा रहे हैं, कब उसका डिस्ट्रीब्यूशन है, कब लिस्टिंग है।
कब हमें प्रॉफिट निकालना है एंड कब ज्वाइन करना है, ये सब कैसे पता चलेगा। इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले तो ये जो चैनल है हमारा, इसको सब्सक्राइब कर लो। अब से मैं आप लोगों को यूट्यूब पे भी crypto airdrop से रिलेटेड अपडेट दे रहा हूँ, क्योंकि यार सबको समझ में नहीं आता crypto airdrop, इसलिए मैं आपको वीडियो के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे यहाँ पर crypto चैनल का लिंक भी मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक, जाके ज्वाइन कर लेना। वहाँ पर मैं आप लोगों को डेली बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूँ, बहुत सारे airdrop शेयर करता हूँ एंड जिन airdrop में आपको वॉइस मैसेज के थ्रू कुछ समझाना होता है वो भी मैं समझा देता हूँ। सो टेलीग्राम पर सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ जितने भी airdrops होते हैं एंड जो भी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स होते हैं जो जिनमें अच्छा पोटेंशियल होता है उनके बारे में मैं यूट्यूब पे भी बता देता हूँ। सो मेक श्योर दोनों ही चैनल को ज्वाइन कर लेना। बाकी इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपका कोई क्वेश्चन रह गया है जरूर से कमेंट करना, मैं रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। बाकी इस वीडियो को लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों को भी शेयर करो। मैं चाहता हूँ ये वीडियो हर एक यूजर के पास पहुंचे जो लोग भी crypto से पैसा कमाना चाहते हैं बिल्कुल फ्री में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.